हेलो एवेवरेवन वेलकम तो माई चैनल लॉजिक पाइचाला क्लास 7 का हम चाप्टर नमब 11 पढ़ रहेते हैं पैरेमिटर एडिया 11.3 के हमने 5 कोईशन पढ़ ले इस इस कोईशन से स्टार्ट करते हैं क्या बोलागा एक इस कोईशन में साइमा वांट्स तो पूट अ लेस लगाना चाहती है और उस सर्कुलर टेवल का हमें डायमिटर कितना दिया 1.5 मीटर फाइंड द लिंथ आफ द लेस रिक्वाइड एड और अल्सो फाइंड इस कोस्ट इफ वन मीटर आफ लेस कोस्ट रुपीस 15 आपको क्या निकालना है कि आपको लेस की लेंथ निकालनी है तो हमने ऐस पहले भी पढ़ी थी अगर हमाँ पास कोईशन में क्या दिया होता है जिससे six question है जिक six question में हमें जो है उसे लेस लगानी है एक circular table है इस तरीके से इसकी चारो तरफ लगानी है तो चारो लेस चारो तरफ ही लगेगी और इसका diameter हमें कितना दिया 1.5 मीटर तो ह तो हमने यह चीज पड़ी थी, अगर हमें कोई भी चीज चारो तरफ लगानी हो, तो हम क्या करते हैं, उसका हमेशा circumference निकालते हैं, तो कुछ नहीं, जो diameter हमें कितना थिया है, diameter दिया 1.5 meter, यहां से हम radius निकालेंगे, क्योंकि हमारी formula में हम radius को ही put करते हैं, 1.5 upon 2, radius निकालन यूज होगा, सरका फ्रेंस का formula is 2 by r, pi की value उरोने हमें पहली बता दिया 3.14 रखनी है, r की value है 1.5 upon 2, यहां से क्या होगा, 2 से 2 cancel हो जाएगा, 3.14 into 1.5, इन दो रगे multiply कर लेते हैं, 3.14 की 1.5 से, 5, 4 is 20, 5, 5, 5, 7, 5, 3 is 15, 4, 1, 3, यहो जाएगा 0, 11, 5, 5, 1, 6 में 7, 3 और 4, यह आजाएगा 4, 7, 1, 0 और point लग जाएगा 1, 2, 3, 3 डिजिट के पहले यहां पर meter, तो हमारे पस length आगई lace की, ठीक है, हमें से पहले length निकालना था ना, lace का, तो हमारे पस lace की तो length आगई, उसके बाद हमसे पूछा गया है cost, और हमें क्या दिया हुआ है 1 meter की cost कितनी दिये 15 rupees, तो हमारे पस cost निकालने के लिए, देखे हमारे पस जो 1 meter की cost है 15 rupees, तो हमें तो इतनी meter की निकालने है, जितनी हमारे पस क्या है, lace है, तो जितनी lace होती है, उतनी cost निकालने के लिए, हमें क्या करना पड़ता है, multiply, तो हम क्या करेंगे, जो भी हमारे प 105 105 में 18 करेंगे तो 106 15 4 जा 60 60 में 10 18 करते ही इतना जाएगा 70 और 3 डिजिट के पहले हम क्या लगा देंगे जिसमें लेस की लेंथ गालनी है आपको जिसे पहले, क्युसमें आपको रोब्र की लेंथ पता कनी थी तो ऐसी क्या डिए हमें हमेशा circumference निकालनी होती है तो बस circumference निकाली उसके बाद हमी कोस्ट पूची थी 1 meter की cost दी ती, जितने भी आपकी meter की length आ जाएगी, उतने meter से multiply करने, हमें कैने कर जाएगी, total cost हमाई पास आ जाएगी आगे बढ़ते हैं, 7 question में, find the parameter of the adjoining figure, which is a semicircle, including its diameter आपको एक figure दी गई है, इस type की, यह एक figure है, यह एक semicircle है, semicircle का मतलब क्या होता है, circle का half, हमें क्या निकालना है, इसका parameter निकालना है, parameter मतलब circumference एक तरीके से, और एक चीज़ और दे रहे कि उसका diameter भी include करना है, जो यह diameter होगा ना, इससे भी include करना है, तो देखिए, हमारे पस यह वाला जो portion है, ठीके, कौन सा वाला portion, यह जो portion है, यह आपको दिख रहा है कि एक circle का half है, आपके पस circle की जो भी circumference आएगी, अगर आप उसे half कर देंगे, तो यह इतना तो निकल जाएगा, जैसे हमारे पस 7th question में, figure हमारे पस इस तरीके से दिये, यह हमारे पस एक figure ह और यह दिये हमें 10 cm, ठीके, अब हमें क्या करना है, इसका क्या निकालना है, parameter निकालना है, और इसके diameter को भी क्या करना है, include करना है, तो पहले तो हम देखते हैं कि यह वाली circumference कितनी बनेगी, parameter का मतलब क्या होता है, कि सारी sides को plus सा, वा false sides होता है, एक तो हमारा यह arc की तरह रहा है, और एक यह है, जो हमारा diameter है, तो यह total मिला के parameter बनेगा, तो पहले हम निकालते हैं कि जो arc सा हमारे पास है, इसका कितनी circumference बनेगी, तो आपको पताए कि इस तरीके से पूरा circle बन जाता है, और यह circle का half है, तो circle की circumference होती है, 2 pi r, अगर हम इसको half कर दें, it means याया pi r वो value हो जाएगИ इसकी, जएक है, सिर्फ इसकी value होगी ओगी हो, अब अमें किया मैं क्या निकालना है, पैरेमेटर निकालना है, तो पैरेमेटर के लिए हमें उसका diameter को include करना है, मतलत जो भी हमारे पासिया circumference आई, इसमें हमें क्या कर देंद है, diameter को plus कर देंदा है, include करने क क्या होता है include करने का मतलब होता है plus करना ठीक है आपको question में दिया गया था कि including its diameter तो जो भी हमारे पास यह आया हमने क्या कर उसमें diameter को include कर दिया अब देखें यह आर है यहां पर रखने के लिए हमें क्या चाहिए आर चाहिए और हमें इनों हमें पाईगी value को कुछ नहीं बोला तो हम अपनी बजी से रख लेते हैं 3.14 ही रख लेते हैं ठीक है into अब हमारे पस क्या है यहां पर देखिए 10 है यह 10 diameter है ठीक है diameter से जब भी हमें 1.57 की multiply करेंगे तो 15.7 प्लस 10 एकोल टू प्लस करेंगे तो 16.7 cm तो हमारा जो parameter आएगा वो आएगा 16.7 cm तो आपको कितना ध्यान रखना है आपको यह diameter भी लेना है इस से ध्यान रखना क्योंकि equation में यह बोला गया था including its diameter तो आपका जो भी parameter कैसे निकलेगा एक तो यह हमारे पस कर्व है यह arc सा बना हो है इसका हमारे पस circumference निकलेगा यह circle का आधा है circle की circumference होते है 2 pi r अगर हम उसे half कर देंगे तो हमारे पास यह arc की किया जाएगी circumference उसके बाद हमें parameter में बोला था diameter को भी include करना है तो हमने जो भी circumference थी उसमें diameter को भी plus कर दिया diameter को plus करके solve कर जो हमारा answer आगया तो आपको बस यह diameter यह चीज़ ध्यान रखना है यह okay आगे बढ़ते है next question में क्या बोलागा है find the cost of polishing a circular table top of diameter 1.6 meter if the rate of polishing is 15 rupees per meter square देंगे आपको क्या निकालना है आपको cost निकालनी किसी cost निकालनी आपको एक circular table है उस पे polish करना है और उसके polishing की क्या निकालनी है cost आपको circular table top का diameter दिया हुआ है अब question में हमें कैसी पता चलेगा हमें तो polish करना है तो corner पे तो polish नहीं करेंगे आप पूरी circular table पे polish करेंगे लेकिन अगर आप यहां भी समझ नहीं पा रहे हैं कि हमें circumference निकालनी एरिया निकालनी है तो आप हमेशे क्या करिएगा cost को देखना cost में क्या लिखा हुआ है 15 rupees per meter square meter square किसकी unit होती है meter square unit होती है area की अगर यहां पर meter होता है तो हम निकालते circumference क्योंकि circumference की unit cable meter में होती है square use नहीं होता है देखिए पहले question में हमने per meter था na square नहीं था तो इसलिए हमने इस वाले question में circumference निकाली थी पट इस question में देखे, unit यहाँ पर meter square, it means यहाँ पर हमें क्या निकालना पड़ेगा, area निकालना पड़ेगा, तो सबसे पहले हम क्या लिख लेते हैं, this question में हमें दिया क्या है, diameter दिया हुआ है, 1.6 meter, तो सबसे पहले इसका radius निकालेंगे, क्योंकि diameter से radius निकालना ज़रूरी है area के formula के लिए, अब area का formula means pi r square, pi की value उन्होंने बोली है, 3.14 ही रखनी है, तो जो बोली जाएगी, वही रखी जाएगी, 1.6 by 2 into 1.6 by 2, cancel कर देते हैं, यहाँ से यहाँ जाएगा 0.8, यहाँ जाएगा 0.8, multiply करते हैं, 3.14 multiply 88 जा 64, और point लग जाएगा 2 digit के पहले, अब 3.14 की multiply हो नहीं है, 0.64 से, 4, 4 जा 16, 4 जा 4, 5, 4, 3 जा 12, 6, 4 जा 24, 6 जा 6, 2, 8, 6, 3 जा 12, 6, 9, 11, sorry, यहाँ पे 10 जाएगा, 8 में 2 प्लस के 10, 2 में 3, 1 प्लस के 3, और 4, यहाँ पे आया 1, और point 1, 2, 3, 4 digit के पहले, 1, 2, 3, 4, यहाँ जाएगा, हमारे पास 1.4096 meter square, है, तो अभी हमारे पास सिफ area आया है, हमें क्या निकालने है, equation में cost, तो हम क्या करेंगे, cost निकालेंगे, और देखे, cost निकालेंगे, cost निकालने के लिए, हमें, 1 meter square की cost कितनी दिये, 15 rupees, तो जो भी हमारे पास total आया है, यह 1.4096, इसकी multiply किसे हो जाएगी, 15 से हो जाएगी, यहां पर multiply कर लेते हैं, side में, 5, 6 है 30, 5, 9 जा 45, 45 में 3 प्लस करेंगे, तो 48 पूरा आजाएगा, 5, 4 जा 20, 5, 1 जा 5 और 7, 6, 9, 0, 4, 1, 0, 8 में 6 प्लस किया 14, यह 14, 1, 1, 2, और 0.4 डिजिट के पहले लग जाएगा यह, तो answer के दर 21.1440, रुपीर से के, तो simple multiply है, यह तो आप करी लेंगे, multiply है, बस आप concept याद रखी, आपको कैसे समझना है, कि किसी question में area निकालेंगे, या फिर आप parameter निकालेंगे, तो area निकालने के लिए, अगर आप यह समझ जाएंगे, यहां पर, कि meter square है, या फिर meter है, तो आप वहीं सही प and bent into a shape of a circle, शार्जली के पास जो है, वो एक wire है, जिसकी length 44 cm है, वो उसे mode के एक circle बना रही है, ठीक है, find the radius of a circle, पहले हम इतना काम करते हैं, ठीक है, अब हमारी पस देखिए, हमारी पस क्या है, एक wire है, मान लीजी, आपके पास यह कोई इतनी बड़ी wire है, यह 44 cm की है, ठीक आपके पास यहां से लेकिए, यहां तक की length इसकी 44 है, आप इसी wire को क्या कर रहे हो, mode इस तरीके से mode रहे हो, कि एक circle बन जाएगा, तो आप यह बात बताएं कि जो wire होगी, यह यहीं तो लगी होगी ना, circle के corners पे, यहां पी तो आई होगी, इस तरीके से wire आ गई होगी है, क्योंकि इसी wire को आप क्या कर रहे हो, mode रहे हो, कोई भी wire हो, उसको mode के आप क्या कर रहे हो, इक circle बना रहे हो, तो इस 44 cm इसके चारो तरफ आ गई होगी wire, तो इसके चारो तरफ wire लगी है, वो 44 cm है, तो circle के चारो तरफ कोई भी चीज लगती है, तो वो उसकी क्या बन जाती है circumference बन जाती है it means 44 जो है वो circumference की तरह use करेंगे हम इसे directly देखे हम से नहीं बोलाए कि 44 circumference है लेकिन according to question this is a circumference कैसे because of 44 जो है वो हमारे पर circle में इस तरीके से लगा है कि हम उसे bent कर रहे हैं इसको mode रहे हैं तो जितनी बड़ी wire की length ऐसी होगी आप क्या करें इसे paper रहे है एक तरीके की wire आप इसे इस तरीके से fold कर दीजे तो जितनी इस तरीके से fold कर देंगे तो जो wire की length होगी वो एक तरीके circle की circumference में आ जाएगी तो वो circumference बन जाएगी अब circumference का formula 2 pi r equal to 44 2 into pi की value 22 by 7 r हम ही निकान ला है तो r की जगे r ही रखा जो value divide में है वो दह चली चाहेगी multiply में बाकी चोई multiply में यह आ चाहेगी नीचे divide में solve करते हैं 2 से से करते हैं 2 2s of 4 2 2s of 4 22 cancel हो गया और r की value कितनी बिल गी 7 cm तो पहले चीज़ तो हो गई ठीक है आगे हमसे क्या बुला है also find its area अब हमें इसका area भी निकालना है तो अब हमाएं पस radius है area का formula लगाएंगे pi r square pi की value 22 by 7 r square है it means r को दो बार रखेंगे 7 से 7 कट गया 7 to 14 और 7 to 14 1 15 cm square तो हमारे पस यह आगे दूसी चीज area भी आ गया ठीक है आगे बढ़ते हैं क्या पूछा है हमसे if the same wire is bent into the shape of a square उसी wire को मतलब जो आप यह वाली wire यूज कर रहे हो ना लंबी सी इसी wire को आप मोड के अगर एक square बना रहें इस तरीके से तो अब आप बात अगर हम square बनाएंगे तो wire square के चारो तरफ ही तो लगेगी it means square का जो parameter बनेगा वो wire की length बनेगी यहां circumference बोल देते हैं यहां parameter बोल देते हैं तो हमें क्या निकालना है what will be the length of each of its side तो हमें square की side निकालनी है तो हमें यह तो पता चल गया कि parameter को हमें 44 cm ही use करना है और क्यों की use करना यह भी पता चल गया क्योंकि जो wire है हमारी यह वाली यह जो square है इसके चारो तरफ लगी और चारो तरफ की कोई भी चीज होती है लगी वह उसकी parameter बन जाएगी तो parameter का formula कितना होगा 4 into side equal to 44 यहां से हम side निकालेंगे तो कितना चाहिएगा 44 upon 4 यह cancel होगा 11 कितना चाहिएगा 11 cm side आ गई आगे क्या पूछा है which figure enclose more area the circle और the square कौन सी figure ने जादा area enclose किया है तो एक का area तो हम निकाल चुकी है ठीक है इसका area तो हमने निकाल दिया अब हमें बस square का area निकालना है तो हम यह क्या लगाना area of square area of square कितना होगता है side into side ठीक है तो side का 11, 11 into 11, 11 into 11 करेंगे तो 121 cm square आ जाएगा अब आपके देखे क्या यह वाला area जादा है यह area जादा है तो कौन सा area जादा है circle का area जाद है, तो हम क्या लिख देंगे, कौन सी figure ने सबसे जादा area लिया है, circle ने area लिया है, ठीक है, तो question में बस क्या बोला था, हमें 44 समझना था, इस 44 का use क्या है, तो जो 44 होना है, यह circle की तो circumference है, और square का क्या है, यह parameter, तो बस आज के लिए इतना ही बहुत है, आगे 10 questions स next video में करेंगे,